वेलकम एवरीवन आज हम लोग देखेंगे Teaching Aptitude पार्ट फाइव। इससे पहले चार पार्ट हो गए हैं, उनके वीडियोस अगर आपको देखने हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके वो वीडियोस देख सकते हैं, उनका लिंक मैंने प्रोवाइड कर दिया। आज हम लोग देखेंगे डायनामिक एनवायरनमेंट किसको कहा जाता है, टीचिंग के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं और टीचिंग के तीन क्या प्रोसेस होते हैं। अगर आपको इस क्लास का पीडीएफ चाहिए तो आप Impatica Klasse टेलीग्राम चैनल वहाँ पे जाके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे आपके इंडिपेंडेंट वेरिएबल पे। तो टीचिंग जो है, टीचिंग को कहा जाता है डायनामिक एनवायरनमेंट, क्योंकि डायनामिक एनवायरनमेंट का मतलब क्या है कि कभी भी ये चेंज हो सकता है। हम लोग तीन वेरिएबल पे बात करेंगे, पहला है इंडिपेंडेंट, फिर है आपका डिपेंडेंट और तीसरा है आपका इंटरवाइनिंग वेरिएबल। इंडिपेंडेंट वेरिएबल कौन होता है? तो टीचर। टीचर होते हैं इंडिपेंडेंट वेरिएबल। अब इसे इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्यों बोला जाता है टीचर को? क्योंकि टीचर किसी पे डिपेंड नहीं कर सकते, वो अपने मर्जी से क्लास लेते हैं कि उनको कौन से सब्जेक्ट में क्लास लेना है। मान लीजिए वो मैथमेटिक्स में क्लास लेने आए तो मैथमेटिक्स में कौन से चैप्टर पढ़ाएँगे, क्या सिलेबस होगा, क्या एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा, ये सब टीचर खुद से डिसाइड करते हैं, इसलिए उन्हें कहा जाता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल। फिर सेकंड में आते हैं डिपेंडेंट वेरिएबल। डिपेंडेंट वेरिएबल किसको कहा जाता है? तो फिर जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं उन्हें कहा जाता है आपके डिपेंडेंट वेरिएबल। क्यों उन्हें डिपेंडेंट वेरिएबल क्यों कहा जाता है? क्योंकि टीचर जो एडुकेशन उनको देंगे वही स्टूडेंट्स आपकी एडुकेशन को रिसीव करेंगे, वही एडुकेशन उनको रिसीव करना पड़ेगा। जैसे मैथ का क्लास हो, हो रहा है तो आप वहाँ पर नहीं बता सकते कि मुझे अभी साइंस पढ़ना है। तो यही होता है आपका डिपेंडेंट वेरिएबल, जो आपके इंडिपेंडेंट वेरिएबल के ऊपर डिपेंड रहता है। तो यहाँ पर क्लास में डिपेंडेंट वेरिएबल कौन है? तो स्टूडेंट है आपके डिपेंडेंट वेरिएबल। और आखिर में आता है इंटरफाइनिंग वेरिएबल। इंटरफाइनिंग वेरिएबल क्या होता है? हमारे सराउंडिंग को कहा जाता है इंटरवाइनिंग वेरिएबल। हमारा जो सराउंडिंग होता है उससे कहा जाता है इंटरवाइनिंग वेरिएबल। तो इंटरवाइनिंग वेरिएबल में क्या आएगा? जैसे इंटरवाइनिंग वेरिएबल में आएगा आपका चेयर, टेबल।
Fan, AC, black board, white board, ये सब आ जाता है इंटरवाइनिंग वेरिएबल, जो कि आपके डायरेक्टली क्लास पे अफेक्ट नहीं करता, आपके एजुकेशन पे इफेक्ट नहीं करता, पर इनडायरेक्टली इफेक्ट करता है। जैसे कि आप मान लीजिए कि आप पढ़ाई करने बैठे हैं, पढ़ाई करने वक्त आपने एक पेन लिया है और जितने भी नोट्स हो रहे हैं उनको कॉपी डाउन करें तो आपका पढ़ाई अच्छा होगा। रूम में फैन चल रहा है, आपको गर्मी नहीं लग रहा है तो पढ़ाई आपका अच्छा होगा। लेकिन मान लीजिए आप ऐसे ही मतलब टाइम पास करने के लिए वीडियो देख रहे हैं, आपने कोई कॉपी नहीं लिया, नोट्स नहीं बना रहे, तो आपका पढ़ाई उतना अच्छा नहीं होगा। तो इसे कहा जाता है इंटरफाइनिंग वेरिएबल। तो तीन वेरिएबल है, इंडिपेंडेंट, डिपेंडेंट और इंटरफाइनिंग वेरिएबल। आई होप यहाँ पर आपको कोई डाउट नहीं है। इसके बाद देखते हैं टीचिंग कैरेक्टरिस्टिक। तो टीचिंग कैरेक्टरिस्टिक का अगर बात किया जाए तो तीन मेन चीज होते हैं और बाकी जो पॉइंट्स है वो सब आप एक बार KVS Madaan का बुक पढ़ेंगे तो आप खुद से समझ जाएंगे, और बाकी जो समझाने के लिए इम्पोर्टेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो टीचिंग कैरेक्टरिस्टिक में एक होता है डायरेक्ट और एक होता है इनडायरेक्ट। मैं जो अभी आपको पढ़ा रहा हूँ, जो आपको प्रेजेंट में पढ़ा रहा हूँ, वो होता है डायरेक्ट। मतलब किसी सब्जेक्ट का नॉलेज जो है डायरेक्टली टीचर या फिर एडुकेटर जो है स्टूडेंट्स को पहुंचा रहा है तो वो हो जाता है डायरेक्ट। और इनडायरेक्ट क्या हो गया? इनडायरेक्ट हो गया मान लीजिए आपको किसी टॉपिक जो है, टॉपिक समझने में आपको डाउट है, तो आप क्या कर सकते हैं, टॉपिक के बारे में नीचे कमेंट कर सकते हैं कि सर मुझे ये समझ में नहीं आया। तो क्या होगा, मैं कमेंट पढ़ूंगा और फिर आपको दूंगा रिप्लाई कि इसके बारे में आपको, ताकि कोई डाउट ना रहे। तो रिप्लाई जब आप पढ़ेंगे, रिप्लाई पढ़ के आप एडुकेशन रिसीव करेंगे तो उसे कहा जाता है आपका इनडायरेक्ट। आई होप आपको समझ में आ गया। डायरेक्ट क्या होता है, टीचर क्लास में आते हैं, क्लास में स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं, उसे कहा जाता है इनडायरेक्ट। उसे कहा जाता है डायरेक्ट। इनडायरेक्ट क्या हो गया, इनडायरेक्ट मान लीजिए टीचर क्लास में आते हैं, टीचर किसी सब्जेक्ट के ऊपर आपको प्रोजेक्ट देते हैं, जैसे साइंस का कोई प्रोजेक्ट बनाने के लिए दिया जाता हो। जैसे बायो में आपको याद होगा कि हम लोग को फ्रॉग काटने के लिए दिया गया था और फिर वॉल्केनो बनाने के लिए दिया गया था। तो ये सब प्रोजेक्ट दिया जाता है ताकि हम लोग इनडायरेक्ट वे से यहाँ से नॉलेज गैदर कर सके। फिर हम लोग आते हैं वर्टिकल पे। एक होता है वर्टिकल और दूसरा होता है आपका हॉरिजॉन्टल। वर्टिकल क्या मतलब होता है? वर्टिकल का मतलब होता है आपका डीप नॉलेज। किसी चीज के बारे में आप जब डीपली पढ़ाई करते हो तब उससे कहा जाता है आपका वर्टिकल। और वहीं पे हॉरिजॉन्टल क्या होता है? हॉरिजॉन्टल का मतलब होता है आपका एक ओवरऑल नॉलेज। आपको पूरा इन डेप्थ नहीं पढ़ाया जाता है, एक ओवरऑल नॉलेज आपको मिलता है। अब इसे एग्जाम्पल से अच्छी तरीके से समझेंगे। देखिए, अभी आप लोग नेट के एग्जाम दे रहे हैं, नेट के एग्जाम देने के बाद आप लोग पीएचडी करेंगे। तो पीएचडी में क्या होता है, आप एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे पीएचडी करते हो। आप एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में जो है पीएचडी करते हो। उस पीएचडी करने के दौरान आपका जो पर्टिकुलर सब्जेक्ट है उसमें से एक पर्टिकुलर कैटेगरी या टॉपिक सिलेक्ट करते हो और उसी में पाँच साल तक पढ़ाई करते हो। इसे कहा जाएगा वर्टिकल टीचिंग या वर्टिकल स्टडी। और वहीं पे हॉरिजॉन्टल क्या हो गया, मान लीजिए आप क्लास सिक्स सेवन एट में हो। क्लास एट में क्या होता है, हम लोग को आपका साइंस भी पढ़ाया जाता है, प्लस आपका कॉमर्स के सब्जेक्ट भी पढ़ाए जाते हैं, प्लस आपके आर्ट्स के सब्जेक्ट्स भी पढ़ाए जाते हैं। हम लोग को एक ओवरऑल नॉलेज दिया जाता है सब चीज़ों के बारे में, पर हम लोग को किसी भी चीज़ के बारे में इन डेप्थ नॉलेज नहीं होता है। तो ये क्या हो जाता है, ये हो जाता है आपका हॉरिजॉन्टल टीचिंग। फिर आते हैं हम लोग प्लान्ड और अनप्लान्ड टीचिंग पे। प्लान्ड और अनप्लान्ड टीचिंग तो आप नाम से ही पता चल रहा है। प्लान्ड टीचिंग होता है जो हम लोग पहले से प्लानिंग करते हैं और उसको टीच करते हैं। और अनप्लान्ड टीचिंग क्या हो जाता है कि हम लोग पहले से कोई प्लानिंग नहीं रहता है। इसका एग्जाम्पल आप मान लीजिए प्लान्ड का जो हम लोग क्लास में पढ़ाते हैं। जैसे पहले मैंने बताया था कि मैथ के टीचर आते हैं क्लास में और फिर मैथमेटिक्स पढ़ाते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि वो साइंस पढ़ाने लगे। तो ये हो गया आपके प्लान्ड टीचिंग। और फिर अनप्लान्ड में क्या आ गया, अनप्लान्ड में मान लीजिए आपके हो रहे क्लासेस डाउट क्लास जो कोचिंग में होते हैं, फिर आपके एग्जाम से पहले स्कूल में भी कंडक्ट किए जाते हैं डाउट क्लासेस। तो डाउट क्लासेस में मान लीजिए आपको मैथमेटिक्स में प्रॉब्लम है, तो मैथमेटिक्स में मान लीजिए आपको सिंपल इंटरेस्ट में प्रॉब्लम है या फिर आपके रेशियो प्रोपोर्शन में प्रॉब्लम है, तो आपको वही स्पेसिफिक चीज़ पढ़ाया जाएगा। मैथ के टीचर क्लास में आएंगे, क्लास से पूछेंगे कि कौन से सब्जेक्ट में आपको प्रॉब्लम है, कौन से टॉपिक पे आपको ज़्यादा पढ़ाई करना है, आपको कंफ्यूजन है, तो वही टॉपिक सब्जेक्ट के टीचर जो है आपको पढ़ाएंगे। तो उससे कहा जाता है अनप्लान्ड क्लास। फिर आते हैं आपके टीचिंग प्रोसेस पे। टीचिंग प्रोसेस अगर देखा जाए तो टीचिंग प्रोसेस आपके तीन टाइप के होते हैं। पहला है बाइपोलर, ट्राइपोलर और क्वाड्रीपोलर। यहाँ पर तो आप नाम से ही पता चल रहा है, बाई मतलब दो, ट्राई मतलब तीन और वहीं पे क्वाड्री मतलब चार। तो ये बाइपोलर क्या होता है, इनमें दो कंपोनेंट्स होते हैं और ये सबसे आसान है। दो कंपोनेंट क्या है, तो पहले है टीचर।
और दूसरे कंपोनेंट है स्टूडेंट। तो इनके बीच में जो पढ़ाई का प्रोसेस चलता है, जिसे इंग्लिश में कहा जाता है टीचिंग प्रोसेस, उसे कहा जाता है आपका बाइपोलर। तो इसमें बाइपोलर में कौन कौन से है? एक है टीचर, दूसरे हैं आपके स्टूडेंट। अब देखते हैं ट्राइपोलर। ट्राइपोलर अगर देखा जाए तो इसमें आपको पता है तीन चीजें हैं ट्राइपोलर में, और एक चीज क्या ऐड होता है, टीचर और स्टूडेंट तो रहते हैं, तीसरा जो ऐड होता है वो है आपका करिकुलम। करिकुलम तो करिकुलम आप याद रखिएगा कि करिकुलम होता है different than syllabus. Curriculum is not syllabus. Syllabus में क्या होता है? सिलेबस में आपके ओनली स्टडी रिलेटेड होता है कि आपको क्या क्या पढ़ना है, कब तक पढ़ना है, कौन कौन से एग्जाम है, जैसे आपके फर्स्ट सेमेस्टर कब होंगे, सेकेंड सेमेस्टर के एग्जाम कब होगा, ये सब दिया जाता है। करिकुलम में क्या होता है? करिकुलम में आपके ओवरऑल देखा जाता है, जैसे इसमें आपका स्टडी देखा जाता है, स्टडीज मतलब सिलेबस देखा जाता है, इसमें आपको क्या क्या प्लेस करने होंगे कि जैसे आपके थिएटर ड्रामा हो गए या फिर स्पीकिंग कंपटीशन, किसमें आपको पार्टिसिपेट करना होगा, क्या क्या पॉइंट्स दिए जाएंगे, फिर आपके क्या क्या प्रोजेक्ट्स रहेंगे और भी डिफरेंट क्या क्या एक्टिविटीज आपको कंप्लीट करना होगा, सब कुछ आपका इंक्लूड होता है। तो इसे कहा जाता है आपका करिकुलम। तो ट्राइपोलर में क्या क्या है? आपके टीचर है, स्टूडेंट है, और है आपके टीचर है, स्टूडेंट्स है, और तीसरा आपका करिकुलम। आप याद रखिएगा कि करिकुलम और सिलेबस अलग होता है। सिलेबस में सिर्फ पढ़ाई देखा जाता है और करिकुलम आपका ओवरऑल प्रोग्रेस को देखा जाता है। करिकुलम में आपका ओवरऑल प्रोग्रेस देखा जाता है। आखिर में आते हैं हम लोग क्वाड्रीपोलर पे। क्वाड्रीपोलर अगर देखा जाए तो क्वाड्रीपोलर में हम लोग ने जो पढ़ा था, टीचर रहते हैं, स्टूडेंट्स रहते हैं, करिकुलम रहता है, और इसके साथ जो ऐड होता है, ये तीन तो पहले से रहते हैं, और इसके साथ जो फोर्थ ऐड होता है वो है आपका लर्निंग एनवायरनमेंट।
लर्निंग एनवायरनमेंट हम लोग कुछ देर पहले ही पढ़ा था। लर्निंग एनवायरनमेंट क्या होता है? जैसे हम लोग के क्लासेस हो गए, table, chair, fan, AC, black board, green board क्या रहते हैं, उन सबको कहा जाता है आपका एनवायरनमेंट। आई होप ये आपको प्रोसेस क्लियर है। क्वाड्रिपोलर में दो है, ट्राइपोलर में तीन है और <laughs> बाइपोलर बाइपोलर में दो है, ट्राइपोलर में तीन है और क्वाड्रिपोलर में चार है। तो नहीं हो गए। तो चलिए इसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ने पढ़ा था डायनामिक एनवायरनमेंट। डायनामिक एनवायरनमेंट अगर देखा जाए तो डायनामिक एनवायरनमेंट में आपके तीन वेरिएबल्स होते हैं। पहला है इंडिपेंडेंट, फिर है डिपेंडेंट और आखिर में है इंटरवाइनिंग। तो क्लास में जो टीचर होते हैं उन्हें कहा जाता है इंडिपेंडेंट। क्लास में जो स्टूडेंट्स होते हैं उन्हें कहा जाता है आपका डिपेंडेंट, उन्हें कहा जाता है आपका डिपेंडेंट वेरिएबल। और क्लास में जो अदर फैक्टर्स होते हैं जिससे आपके टीचर एडुकेशन को स्टूडेंट्स तक पहुंचाते हैं, जैसे आपका ब्लैक बोर्ड हो गया, व्हाइट बोर्ड हो गया, फिर आपके माइक हो गया, जैसे मैं यहाँ पर पेन टैब यूज कर रहा हूँ, इन सबको कहा बोला जाता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल। तो टीचर्स हो गए डिपेंड इंडिपेंडेंट वेरिएबल, स्टूडेंट्स हो गए आपके डिपेंडेंट वेरिएबल, और जिससे आपका एडुकेशन ट्रांसफर किया जाता है उससे कहा जाता है आपका इंटरवाइनिंग वेरिएबल। उसके बाद आते हैं टीचिंग कैरेक्टरिस्टिक। टीचिंग कैरेक्टरिस्टिक्स में अगर देखा जाए, पहले हम लोग पढ़ेंगे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट के बारे में। डायरेक्ट होता है जो डायरेक्टली आपको एडुकेशन पहुंचाया जाता है, इनडायरेक्टली होता है जो स्टूडेंट्स को ही काम करके एडुकेशन को रिसीव करता है। फिर आते हैं वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल पे। वर्टिकल का मतलब क्या हो गया? वर्टिकल का मतलब हो गया आपको इन डेप्थ नॉलेज दिया जाता है किसी चीज के बारे में, और हॉरिजॉन्टल का मतलब हो गया कि आपको एक ओवरव्यू दिया जाता है उस नॉलेज के बारे में। फिर आ गया प्लान्ड और अनप्लान्ड। प्लान्ड मतलब प्लानिंग करके जब कोई क्लास कंडक्ट किया जाता है, और अनप्लान्ड मतलब होता है स्टूडेंट्स के डाउट्स के ऊपर ये क्लासेस करवाए जाते हैं, उससे कहा जाता है आपका अनप्लान्ड। फिर आते हैं हम लोग टीचिंग प्रोसेस पे। टीचिंग प्रोसेस पहला है बाइपोलर। इसमें दो क्राइटेरिया क्या है, पहला है आपके टीचर, दूसरा आपके स्टूडेंट्स। ट्राइपोलर में तीन है, तो तीसरा कौन सा ऐड हो रहा है, तो वो ऐड हो रहा है हमारा करिकुलम। और क्वाड्रिपोलर में चार है, तो वो कौन सा ऐड हो रहा है आपका एनवायरनमेंट। तो क्वाड्रिपोलर में क्या क्या है, तो टीचर है, स्टूडेंट्स है, करिकुलम है और एनवायरनमेंट है।
तो थैंक यू सो मच ये वीडियो देखने के लिए और हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में। और अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए क्लास का तो Impaticca Klasse है, जो टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर मैं पीडीएफ अपलोड कर दूँगा। थैंक यू सो मच ये क्लास देखने के लिए और वीडियो को काइंडली लाइक कीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है।